हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपको बताऊं कि एशिया कप के लिए इंडिया की क्या स्क्वाड जाने वाली है और क्या predicted प्लेइंग 11 होने वाली है इंडिया वर्सेस पाकिस्तान को लेकर। एंड उसके अलावा Zimbabwe वर्सेस Bangladesh को odi स्टार्ट हो चुकी है, तो उसका फर्स्ट odi का क्या रिजल्ट आया तो उस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले इंडिया की हम स्क्वाड जानेंगे क्या होने वाले हैं 15 प्लेयर्स, तो predicted है, तो आप जुड़े रहिए इसमें। सबसे पहले रोहित शर्मा कैप्टन रहेंगे, के एल राहुल और यहाँ पर हार्दिक पांड्या आपको वाइस कैप्टन देखने वाले हैं। के एल राहुल, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, ऋषभ पंत, दिनेश कार्तिक, फिर आपको रविंद्र जडेजा दिखने वाले हैं, यजुवेंद्र चहल दिखने वाले, भुवनेश्वर कुमार, जसप्रीत बुमराह, दीपक चहर, दीपक हुडा, हर्षल पटेल और रवि अश्विन। ये मेरे हिसाब से इंडिया की होने वाली है स्क्वाड। तो अब प्लेइंग 11 क्या रहने वाली है तो वो भी आपको मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पे रोहित शर्मा देखने वाले हैं, उनके साथ के एल राहुल ओपनिंग करेंगे। फिर आपको देखने वाले विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव एंड ऋषभ पंत, दिनेश कार्तिक, फिर देख हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, फिर आपको देखने वाले हैं युजवेंद्र चहल और भुवनेश्वर कुमार और जसप्रीत बुमराह। ये इंडिया की प्लेइंग 11 होने वाली है। सो आप बताइए कि आपकी तरफ से किस खिलाड़ी को मौका नहीं मिला, क्या क्या श्रेयस अय्यर और दीपक हुडा में से किसका सिलेक्शन होना चाहिए, आप कमेंट बॉक्स में राय जरूर दें। अब हम बात करते हैं Bangladesh वर्सेस Zimbabwe. यार Bangladesh के पीछे तो हाथ धो के पीछे पड़ गए हैं sikander Raza, और हर टी ट्वेंटी में उन्होंने Bangladesh को रौंदा था और यहाँ पे odi में भी एकदम करारा तमाचा मारा। उससे पहले तमीम इकबाल ने रिकॉर्ड बना दिया है, Bangladesh की तरफ से सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज वो बन गए हैं और इस उपलब्धि के लिए उनको कॉन्ग्रेचुलेशंस। और आगे जाके मैं चाहूँगा कि वो और बड़े रिकॉर्ड बनाए, परंतु उनके इस रिकॉर्ड से Bangladesh की हार नहीं टली। Bangladesh की पहले बल्लेबाजी आती है, वो 300 से ऊपर का टोटल लगा देते हैं और उसमें जो अच्छा स्कोर करते हैं लिटन दास करते हैं, एनामुल हक करते हैं। सो आपके साथ थोड़ा स्कोर बोर्ड शेयर कर देता हूँ मैं। 303 रन बनाए उन्होंने मात्र 2 विकेट खोकर। तमीम इकबाल ने 62 रन बनाए और लिटन दास ने 81 रन बनाए और इनामुल हक ने 73 रन बनाए। उसके बाद मुशफिकुर रहीम ने भी अर्धशतक लगाया एंड महमूदुल्लाह ने भी 20 रन बनाए। परंतु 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 यहाँ Zimbabwe कुछ और ही सोच कर आया था, उन्हें पता था कि 303 का टारगेट हम चेस कर लेंगे। सो उनकी जो शुरुआत थी वो अच्छी नहीं हुई, 2 विकेट जल्दी गिरे उनके। परंतु जो इनोसेंट काइला थे काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी इन्होंने की है। उनके साथ मैदेवरे फिर रनआउट हो जाते हैं, फिर आते हैं sikander Raza, उनका खेल शुरू होता है 109 गेंदों पर 135 रन। sikander Raza ने 8 चौके और 6 छक्के लगाए, तो इनकी जो स्ट्राइक रेट है वो आप देख सकते हैं 123 का है एंड जो इनोसेंट का है वो 90 का स्ट्राइक रेट है। परंतु Bangladesh के गेंदबाजों ने काफ़ी निराश किया यहाँ पर। महमूदुल्लाह तो दूसरे ओवर में ही मैच गवा बैठे एंड मुस्ताफिजुर रहमान ने इस सीरीज़ में कुछ प्रभावित नहीं किया। उनसे जो हम एक्सपेक्ट रख रहे हैं कि वो एक टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट हैं और odi में भी अच्छी गेंदबाजी करते हैं, परंतु इंजरी के बाद जब से वो आए ना, उनकी वो धार नहीं दिख रही जिसके लिए वो जाने जाते हैं। तो I think Bangladesh comeback करेगी सेकंड या थर्ड odi में। तो आप कमेंट बॉक्स में राय जरूर दें कि Bangladesh ये मैच हारी क्यों, क्या है सबसे बड़ा रीज़न ये मैच हारने का। तो मेरे हिसाब से उनकी जो नए कप्तान बने हैं वो एक बड़ा इशू हो सकता है यहाँ पर, क्योंकि आप जानते हो कि महमूदुल्लाह एक अच्छे कप्तान हैं, यहाँ पर तमीम इकबाल कैप्टन उनके, परंतु जो टी ट्वेंटी मारे ना उससे थोड़े डिस्टर्ब लगे हैं। इनके जो डायरेक्टर हैं उन्होंने भी इनके ऊपर सवाल उठाए हैं कि टी ट्वेंटी में कैसे हार सकते हैं इतनी अच्छी टीम। सो आप राय जरूर दें कि Bangladesh Zimbabwe से सीरीज़ हार रही है और odi में पहला मुकाबला तीन सौ रन बनाने के बावजूद आप हार जाए ना, तो यहाँ पर बल्लेबाजों की कमी नहीं है, यहाँ पर आपकी गेंदबाजों की कमी है, उनकी कमजोरी के कारण आप हारे हैं। अगर वो स्टार्टिंग में ज़्यादा विकेट लेते, sikander Raza को चांस नहीं मिलता, तो आप यहाँ पर एक बड़ा मुकाबला देखने को मिल सकता था। तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।